सो नमस्कार सबको सुब दिपावली किस हरदिक सुब कामना है सिदुर का आटमोबाइल स्कॉर से आज भी आप सबके समने खड़े होगे कुछ नए इंफर्मेसिन देने के लिए तो जो लोग हमारा इस चैनल पर अभी तक नए है तो चैनल को साब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन का घंटी जो है इसे बजाना मत भूलिएगा काफी सरा इंफर्मेसिन जो है आप सबके लिए हर दिन हम सब छोड़ते रहते सिद्र का आटो मुबाइल स्कॉर से दोस्तों हम लोग अभी आप सबके साथ त्योहार मना रहे हैं सुब्धिपावली का जैसे कि अभी आप देख रहे हैं कि यह देख सकते कि हम लोग भी सुब्धिपावली का जो है त्योह हैं हमरा सिद्यृका आठंवोबाइल स्कॉर से अधित थोड़ा काम की बात भी कर लेते आप सब के बैदा असाथ हमारा काम है एकछिली रोस्टर मसीन बनाना और हम लोग सिरी पर सिरी रोस्टर मसीन बनाते या याने कि यह जो मुडही बोलते हैं आप लोग कोई चना रोस्टर मसीन बोलते हैं कोई पपकन भूंचते हैं कोई प्राइम्स भूंचते हैं कोई कट्टोरी फस्ता बीरियानी तो यह सारा कुछ जो है यह भूंचते ते यहांने की यह एक्शली मसीन है हम नोग इसी darkest है हाशकते हैं कर시면 consent किस्त हो यह समझते नहीं है खाली एक ही मसीन को बनाते है और इसी मसीन में हमलोग माहीर है जी हाँ दोस्तों आगर आफ सिद्रुगा आटो मुबाल्स को बढ़िया से सर्चिंग कीजेगा तो फिर देखिएगा कि हम लोग इसी मसिन में स्पेसालिस्ट है याने कि सारा धान हम लोग इसी में बटोर लेते है ताकि आपको जो भी मसिन मिलते है यह मसिन अपका नमबर वान फूर तो कि हमारा दूसरा कोई काम नहीं है हम लोग इसी मसिन को जो है नमबर वान मनागर के छोड़े है जिबकि all of our India से हमारा यहां कस्टमार आते है हर स्टेटिस में से कस्टमार आते है कभी आप गुजराट बोल दिजे, कभी आप महरास्त बोल दिजे, कभी आप ओडिसा बोल दिजे, आपका जड़कन बोल दिजे, बिहार बल दिजे, बंगाल तो खेर हुई कि हर एक जगा से हमारा यहां कस्टेमार आते हैं, और अलग-अलग कस्टेमार का डिमांड अलग-अलग तरह का होते हैं, यानि कि हर जगा एक जैसा प्रोडक्ट नहीं होते हैं, हर कोई मुरुमुरा नहीं भूंजते हैं, कोई-कोई चना भूंजते हैं, कोई-कोई फ्राइम की आप मसीन तो एकहरीद थे हैं लेकिन विजनेस चोगों आप कम से कम 24 पुढके करते हैं क्योंकि यह जो आप मसीन нужно आपको विजनेस कर सकते हैं अभी आपको चूज कर लेना है कि आपका जो लोकालिटी है आपका जो एरिया है आपका जो मर्केट है अप कुन सा प्रोडाक्ट को मतलब रोस्ट करने से आपका बिजनेस बढ़ेगा हाला कि हम लोग सीप और सीप मुरी मसीन बनाते हैं और मुरी मसीन के बारे में जिकर करते हैं ऐसा बात नहीं है मुरी मसीन के बारे में तो बात करते ही है जो भी और इसे जो है शेयर करना मत बुलिएगा क्योंकि काफी सरा पर फ्रेंड सरकेल रिलेटिव सरकेल होते हैं जिनको भी काफी सरा जनकरिया आपको जरिये हो जाते हैं यानि कि जो लोग परिशान है जो लोग घर बैठे परिशान है करे तो क्या करे क्या ना करे इसे दुबिधा का दोरान दोस्तो पहले आपको जो है मसीन को देख लिएना है आपका बजट कितना है और आप क्या-क्या रोस्टिंग करना चाहते है क्या-क्या बिजनेस करना चाहते यह एक बड़ पहले सोच लेना है हाला कि जो लोग हमारा channel को अभी तक subscribe कर लिया है उनके पस काफी सरा जनकरिया जो है इस channel के दोरां दिया गया है वो लोग काफी सरा video जो है वो देखते रहते हैं कैसे करके installation किया जाता है कैसे करके आपको production निकाला जाता है कैसे hit दिया जाता है कास्ट वर पे मर्केडिंग कैसे करना होता है ये भी कुछ-कुछ आडिया हम लोग दे देते हैं यानि के स्रीप और स्रीप मसिन बेजने ना हमारे काम नहीं है मसिन को बेजने का बाद कस्टेमर कैसे मसिन को हैंडलिंग करते हैं कैसे करके बिजनेस करते हैं कैसे करना चाहिए यह सारा कुछ जनकरिया आपको इस Channel का दोराण दिया जाता है तो इसलिए दोस्तों आगर आपको हमारा Channel पसेंद है आगर आपको हमारा Channel अच्छा लगता है इससे share करना मत बुलियागा दोस्तों कापी सरे आपका friend circle होता है relative circle होते है इनको भी तो काफी सरे जनकरिया आपके दोरान मिल जाते हैं न तो जो लोग परेशान है उन लोगों लिए भी काफी मसला हाल हो सकते हैं इस चैनल के दोरान क्यूंकि सबसे बैतरिन जो बिजनेस टेक्निक है इस चैनल के दोरान दिया जाता है सीप और सीप हम लोग मसीन खाले बेचने को उपर जूर नहीं देते हैं बलगी बिजनेस के बारे में भी सोचते हैं जानकरिया देते रहते हैं तो दोस्तों आगर आपको घर बैठे मसीनरी चाहिए तो फिर नीचे दिया गया नमबर पर आप हमारे सब काभी भी कॉंटाक्ट कर सकते हैं और आप घर बैठे भी मसीनरी ले सकते हैं हाला कि आपको किस तरह का मसीन चाहिए कितने कापासिटी का चाहिए आप अपने बजेट के हिसाब से को भी मशीन रिले सकते है जो भी मशीन आपको सुधर का आटनोमोबाइल में से मिलते ही बे नमबर वान होते है क्योंकि हम लोग क्वालिडी में कंप्रमाइस नहीं करते है तो दोस्तों आज का इंफरमेशन पेलाल हमारा इतना इता अगबर देख लिए सब का साथ हम लोग जो है जासन माना रहे हैं अभी सूप दिपावली का और इधर जैसे कि हमारा गाउं दिहात का एक रीती है हमारा यह रीती रिवाज है मैं आपको दिखाना चाहूंगा आप देख सकते हैं मंबाती की तरह इस तरह हम लोग जो है मंबाती जैसे हम लोग चलाते रहते हैं दिये जलाते रहते तो कुछ इस तरह भी कि हम लोग जसन मनाते हैं कुछ इस तरह भी जसन मनाते हैं आप लोग देख सकते हैं जैसे कि हमारा यहां का रीती रिवाज है आसा रखते हैं कि ऐसे कुछ चलते होंगे तो हम लोग भी वही मना रहे हैं हमारा फैक्टरी में मना रहे हैं तो दोस्तों जो लोग हमारा चैनल को पास इतना हैं मिलते हैं आगे के इन्फर्मेसिन में तब तक के लिए नमस्ते